लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले शहर का एक पचीस वर्षी एईवक जब लड़कियों के कपड़े पहन डांस करता है तो लोग देखते ही रह जाते हैं लोगों को अहसास ही नहीं होता कि उनके सामने डांस करने वाली एक लड़की नहीं होकर एक लड़का है डांस देख लोग उसके धीवाने हो जाते है लड़की बन डांस करने वाले दीपक मारवारी को इस मुकाम तक पहुचने में कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा कदम कदम पर लोगों के ताने और छेड़ चार के बावजूद दीपक आज अपने डांस के दम पर पूरे शहर में प्रसिद्ध हो चुका है दीपक का कहना है कि बचपन से मुझे लड़कियों के कपड़े पहन डांस करना बहुत अच्छा लगता था घर में दीदी की ड्रेस पहन डांस करता रहता था थोड़ा बड़ा हुआ तो पापा की तबियत खराब रहने लगी और परिवार चलाने की जिम्मेदारी आपड़ी इसके लिए कई काम किये लेकिन कहीं मन नहीं लगा हमेशा एक बेहतरीन डांसर बनने का ख्वाब देखने वाले दीपक ने अपने मन की जिजग को तोड़ा और लड़कियों की ड्रेस पहन सारवजनिक समारों में जाना शुरू कर दिया शुरुवात में कोई काम नहीं मिलता लेकिन धीरे धीरे पहचान बनती गई और काम मिलता गया मारवाडी डांस करने वाला दीपक भुलानी अब दीपक मारवाडी के नाम से प्रसिद्ध हो गया अब तो हमेशा से एडवांस बुकिंग चलती रहती है दीपक देश के कई शहरों के साथ दुबई तक में अपने डांस के जल्वे बिखेर चुका है दीपक ने बताया कि शुरू में सब लोग मेरे माता पिता को ताना मारते थे कि बेटा लड़की बन डांस कर रहा है इस पर माता पिता ने बहुत समझाया कि यह काम छोड़ दे लेकिन घर के हालात ऐसे नहीं थे कि अच्छी इंकम वाले इस काम को छोड़ा जाए बस दीपक डटा रहा और डांस करता रहा धीरे धीरे हालात बदल गए और कोई कुछ नहीं कहता दीपक ने बताया कि अमूमन लोग परिशान करते रहते है ऐसे में वेक कारेक्रमों में अकेला रहना पसंद करता है एक शादी समारों में एक लड़की वंदना ने कहा कि क्या मुझसे दोस्ती करोगे यह प्रस्ताव सुन वे चौक उठा दीपक ने सवाल दागा मैं तो लड़का होकर भी लड़की के रूप में डांस करता हूँ वंदना ने कहा मुझे मालूम है और मुझे तुम्हारा यही रूप अच्छा लगा इसके बाद धीरे धीरे दोस्ती परवान चड़ी और प्यार में बदल गई तीन वर्ष पूल दोनों ने शादी कर ली अब उनके एक बेटा भी है